उस समय पर जब मंदिर में दीप लगाएं और मंदिर में जब दीप प्रजुलित करें अगर गोल बाती है तो वो तो दीए के बीच में होगी और मान लो अगर लंबी बाती लेकर गए हो लंबी बाती को लेकर पहुचे हो तो अगर दीप लगा रहे हो कामना रखकर लगा रहे हो कि मेरी ये कामना है तो वो दीप का बाती का मुख अपनी ओर रखना पर कोई कामना नहीं हम भगवान को केवल इसलिए रिजा रहे हैं कि मेरा भोले नात मेरा भंडार भरे और मेरे घर में सुक सम्रद्दी दे तो की बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि ए मने तेरे भरोसे पर छोड़ दिया Um एक अब हम किसी से नहीं पूछेंगे कि हमने क्या करना है यह पी की जिवन है मेरा जो संपुन परिवार है मेरा जो कुटुम्ब है मेरा जो कविला है मैं जिस घर में निवास करती हूं मैं जिस घर में रहता हूं उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर है तो बाती का मुख कहां हो गया भगवान की ओर हो गया बाती का मुख फिर भगवान की ओर है पर ज्याधा तर लोग दिया जो लगाते हैं न वह अपनी और बाती करके ही लगाते मतलब इनकी कामना चलती ही रहती है सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब यसका मतलब पड़े चोट लग जाए ऐसा भी नहीं जब भी वी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना माराज अगर भगवान जिस इस्थान पर वेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है भगवान के सामने तो अपन जहा कि बिता की दूरी तो होना ही चाहिए जिससे भगवान को भी चोटना लगे भगवान को भी गह необход तुलसी महराणी को जो दिया लगाया जाता है वो तुलसा महराणी से दूर लगाना चाहिए तुलसी के क्यारे में दीप लगाने का प्रमाण नहीं है कि तुम तुलसी के क्यारे के अंदर दिया लगा पहले तो ऐसा नियम था कि तुलसी का जो क्यारा बनता था उसमें एक नी जै कि इनका उन्हाने में एतनी जगई निए कि वह मे रको तो लो रो में धर estrogen holy मॉझी में रखते आए मालूम पड़े तिल्सी महराणी का पत्ता मुर्जा जाता तो तुल्सा महराणी वी ऐसी धो जाती है तुल्सा किसी को कश्ट देकर किसी को परिशान करकर देवता हुँ आपको आप किसी को कश्ट देकर किसी को परिशान करकर अगर भजन कर रहे हो तो उसका कोई सुख नहीं हमारा शाम को चार वजे से लेकर साथ वजे के बीच मैं संकर और फारवती के प्रमनकर समय बगवान संकर पारवती गुमने को निकल निकले इसलिए हमारा फनातन धर्म करता है शाम के समय पर माताओं को जाड़ों नहीं लगाना चाहिए शाम के समय पर माताओं को चूड़ी बिच्छिया नहीं बदनना चाहिए उसका कारण क्या है क्योंकि पारवती जी ने भगवान बोलेनाचि जी से कहा था कि तुम मुझे रोज शाम के समय प्रदोस्टाल में ब्रह्मन के लिए लेकर जाते हो, मेरे लिए आध्या क्या है, संसर भगवान ने का सुनो पारवती, मंदिर के अंदर मंदि रहता है, जाने करना और तेरा काम है उनके घर की नारी को अखंड़सूँदाक्यृति का बर्भादा करना करना तब पारबती माता थ構ड़ कोई भी होगा है तो में कैसे तो एक समये पर जाड़ा हम्त पुलिल रही होगी तो में लच भगल में होता है। इस समय पर केवल शंकर और पारवती की अधाधना के समय होता है हम तो कई लोगों से करते हैं अगर आपके यहाँ, संभदा नहीं आ रही है बहुत मेहनत कर रहे हो, फ़ल नहीं मिल रहा कही नोकरी, कहीं सर्विस लिया, कहीं वेपार या वेउसाइ में कहीं तक्लीf आ रही है हम सब से करते शाम का समय पकड़ लो संकर जी के मंदर में दिया लगाना परारा, श्मु मंदर में अपने द्वार पर दिया लगा दो और शंकर जी के नाम का श्री शिवाए नमस पुप्यम बोल कर शंकर भगवान को याद करकर अपनी कामना करकर बाबा का स्मर्ण करकर पंचाक्छर मंतर नमस शिवाए सदाक्छर मंतर ओम नमस शिवाए तो आठा सक्षर मंत्र, ओम नमो भगरतेवा सुदेवाइद, जो मंत्र तुम को याद है, उसका इस समर्ण करकर लच्छनी हो चाह नारेन हो चाह राम हो चाह कृष्ण हो, इस समर्ण करकर साम के समय पहार दिया लगा दो, तरवाजे के पास लगा दो, उस सुनेगा जरूर, आएगा उसका दिल कम जरूर होगा और वो कुछ देखर ज़र ज़र जाए नियम तो बनाओ उसकी चोखट बढ़ जाते रखता है नहुता है भरस्कति महाराजी ने कहा कि शाम का समय जो प्रदोष का समय होता है उस समय पर इंद्र देओ तुम संकर जी की अराधना करो शिप अराधना से संकर जी जो मार्द प्रस्थ करेंगे शिप अराधना से जो संकर जी कहेंगे वो तुम करना है ठीक है अराधना करी बाबा बोले ना जी मालूम नहीं था इंद्र देओ को रस्तती महराज ने प्रदोश की महत्वता समझाई तो प्रदोश का समय जानकर संकर जी पर साथ बेलपत्र प्रदोश के दिन इंद्र ने समर्पित करदी बिना सोथे कितनी बेलपत्र? साथ प्रदोश का ब्रद करो चायना करो मंदिर में चड़ी होई बेलपत्र को उठा लो बेलपत्र का ब्रह्म कमल बना लो ब्रह्म कमल का मतलब होता है डंडी बीच में रहे आसपस प्त्रियाना साथ प्त्रिय का ब्रह्म कमल बनाकर जैसे ये ये प्त्रियाना एक जैसी रखी होई है तो इसको फैलाए साथ प्त्रिय को आपस में फैलाकर ब्रह्म कमल बनाए प्रदोश का ब्रद करें ना करें जरूरी नहीं है कि ब्रक्ष से ही पत्ती लेकर आओगे तो इस अंसर्जी को चड़ा उड़ाओगा शिव जी पे जित चड़ी रूए उठाकर धोकर प्रम कमल बनाकर पावास की बिने करकर हेप योगो आज मैं इस काम के लिए जा रहा हूँ बाबा मेरा यकार है बोलकर श्री श्रिवाय नमस्तु प्रम बोलकर शिवलिंग पर समर्पित करते देनभर के प्रदोश्वरत का प्तल बाबाबा एक बिलपत्री समर्पित करने पर प्रदान कर देता है प्रदोश्वरत कर रहे हो उससे बढ़कर कोई परसनता नहीं पर नहीं कर रहे तो प्रदोश्वरत के लिए या बारों महीने श्रिवरत प्रिया की है स्रीश वाय नमस्तुबं हर हर महादेब कैसे आज सबी लोग आशा करते हूं आप सबी बहुत अच्छे होंगे देखे जो भी मेरे चैनल पर पहली वाही बहन पहली वार आए हैं वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें मेरे वीडियो कैसी लगती है कमेंड में हर महादेब लिखना ना भूलें देखिए आज को उपाय बहुत ही अच्छा उपाय बताया है प्रदोस काल में अगर आप एक दीप अपने दर्वाजे पर लगाते हैं तो धन का आप क्या भंडार भर जाएगा लच्मी का आगमन होगा कहते हैं प्रदोस काल में सिर्फ पारवती ब्रमड के लिए निकलते हैं तो नंदी की कान में जाकर अगर आप मंदिर जाते हैं और आपको आना है घर साम को आपको एक डीप लगाना है साम को अपने दर्वाजी के पास लंबी वाती का लगाना है घी का और आपको प्रजलित करते समय यही बोलना है कि हे नंदी बाबा आप सिपजी पारवती को भृमढ करने के लिए लेके आई ये तो हमारे याँ उनको लेकर अवश्य आएं प्रथवी पर परदोस काल में सिवरात्री में 81 सी पर सिर्थवी पर भृमढ के लिए आते हैं तो इसलिए आपको दर्वाजे पर एक घीका दीपक अवश्य ही लगाना चाहिए इससे आपके धन में बरकत होगी आपके धन समबदा खोब बढ़ेगी कोई भी कस्ट बीमारी नहीं रहेंगी आपके धन समबदा की जो भी कमी है वो कमी पूरी होगी जिस वेक्ति के धनकी बहुत कमी है कस्ट बहुत जादा है विपता पड़ी है समझ नहीं आ रहा है क्या करें तो प्रदी पिसरा जी ने से प्राण में बता दिया है कि अगर आपके यह सब परेशानिया हैं तो आप एक उपाई अवश्य करने प्रदो स्काल में एक दीपक अवश्य लगाएं देखिए अगर आप मंदिर नहीं जा सकते या आप शिवालने नहीं जा सकते बेल पत्र के पेड़ के पास दीप नहीं लगा सकती तो एक अपने दरवाजे पर अवश्य ही लगा दें देखिए वैसे बहुत ही सुब उपाई बताया गया है कि बेल पत्र का पेड़ अगर आपको कहीं मिल जाए तो उस पे एक दीप प्रदो स्काल में आप साम की टाइम जरूर लगा कर आएं इससे आप क्या जो भी धनगी कमी है वो पूरी हो जाएगी जो भी आप क्या कस्ट है वो समाप्त हो जाएगा आपकी जो भी मनो कामना है वो पूर्ण अवस्य हो जाएंगी पर दीप इसला जी ने अपनी कथा में ये भी बताया है उनका ही उपाय सुनकर मैं आपको बताने का प्रयास कर रही हूँ जो भी वैक दीप दो स्काल में साम की टाइम मंदर जाकर एक दीप लगाए जो भी अपनी कामना है कामना को जानकर आपको रखकर अगर दीप लगानी है तो वो लंबी बाती का दीप लगाते वक्त उसका मुख अपनी तरफ करकर ही लगाए अगर कोई कामना नहीं है वैसे ही आप सिब जी को रिजा रहे हैं आप किया धन संबदा ह हमेशा रहे आप क्या सुक्सांती बनी रहे तो आप उस दीप का मुख सिभजी की तरफ कर दें अगर आपकी कोई कामना है तो उस दीप का मुख अपनी तरफ लगाएं लंबी जब दिया लगाओ और मंदिर में जब दीप प्रजिलित करो उस समय पर जब मंदिर में दीप लगाएं और मंदिर में जब दिया प्रजिलित करें अगर गोल बाती है तो वो तो दिये के बीच में होगी फूल बाती है तो वो दिये के बीच में होगी और मान लो अगर लंबी बाती लेकर गए हो लंबी बाती को लेकर पहुचे हो तो कामना रखकर लगा रहे हो कि मेरी एक कामना है तो वो दीप का बाती का मुख अपनी और रखना पर कोई कामना नहीं हम भगवान को केवल इसलिए रिजा रहे हैं कि मेरा भुले नात मेरा भंडार भरे और मेरे घर में सुख्समृद्धी दे तो दीप की बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि हमने तेरे भरोसे पर छोड़ दिया अब हम किसी से नहीं पूछेंगे कि हमें क्या करना है ये दीप की जो बाती का मुख है वो आपकी ओर है अर्थात मेरा जो जीवन है मेरा जो संपूर्ण परिवार है मेरा जो कुटुम्ब है मेरा जो कवीला है मैं जिस घर में निवास करती हूँ मैं जिस घर में रहता हूँ उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर है तो बाती का मुख कहा हो गया भगवान की ओर हो गया बाती का मुख फिर भगवान की ओर है यि जागरू करें इनके कामने निरण दो रहती है पर उस बाती में 잠 specially है आप सम्पोण परिवार समे पूर्ण अपने परिवार का दुकान हो धन्दा हो वेपार वेवसाय हो चाहे आप जितना भी कारे कर रहे हो फेक्पपनीया चला रहे हो वो सब अपने भगवान के वरोसे पर दे दिया भगवान की ओर दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि बाती का मुख भगवान की ओर हो तो तुम भगवान के बिलकुल करीब में बाती का मुख करकर लगा दो और भगवान को मालूम पड़े चोट लग जाए ऐसा भी नहीं जब भी भी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना मारज अगर भगवान जिस इस्थान पर वेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है भगवान के सामने तो अपन जहां विराजमान है उससे भगवान और अपने बीच म कम से कम दो बीता की दूरी तो होना ही चाहिए जिससे भगवान को भी चोटना लगे भगवान को भी घातना लगे तुलसी महराणी को जो दिया लगाया जाता है वो तुलसा महराणी से दूर लगाना चाहिए तुलसी के क्यारे में दीप लगाने का प्रमाण नहीं है कि तुम तुलसी के क्यारे के अंदर दिया लगा पहले तो ऐसा नियम था कि तुलसी का जो क्यारा बनता था उसमें एक नी महारानी भी ऐसी मुर्चित हो जाती है तुलता महारानी भी चारु तरफ से वो दिये की लो से जल जाती है ऐसा दीप लगाने का कोई फायदा नहीं है कि ऐसे दीप की कोई महत्वता नहीं है किसी को कष्ट देकर किसी को परिशान करकर देवता हूं जो आपको आप किसी को कष्ट देकर किसी को परिशान करकर अगर भजन कर रहे हो तो उसका कोई सुख नहीं है हमारा कि उसका कोई आनंद नहीं है किसी को भी किस्त देकर अगर आपने भजन भी किया यगवी करा दान भी करा पुन्ने भी करा सतकर्मच wrapper भजन भी करा इस शाम को 4 बजय से लेकर साथ देट ज है के बीच में शंकर पार्वती के ब्रहन कर परमाताओं को जाड़ों नहीं लगाना चाहिए शाम के समय पर माताओं को चूड़ी बिच्षिया नहीं बदनना चाहिए शाम के समय परमाताओं को मांग में सिंदूरा नहीं भरना चाहिए शाम के समय परमाताओं को बाला ही बाना चाहिए शाम के समय परमाताओं को चोखट पग नहीं बेटना चाहिए उसका कारण क्या है क्योंकि पारवती जी ने भगवान बोलेनाची से कहा था कि तुम मुझे रोज साम के समय प्रदोस्काल में ब्रह्मन के लिए लेकर जाते हो मेरे लिए आध्या क्या है संकर भगवन में का सुनो पारवती मंदिर के अंदर नंदी रहता है जाने वाला यात्री जब मंदिर में मेरा दर्शन करने आता है तो नंदी के कानों में कर जाता मैं नण्दी के उनके घर जाता हूं। मेरा काम है उनका कल्यान करना, और तेरा काम नारी के नारी की अखळण सुभाक्योद गीवती तब पारवुतीमाता ने कहां, अखळण सुभाक्योद होने का बर मयत्तो देदूंगी, पर उस समय पर चूड़ी बिच्छिया बदला जा रहा होगा तो मैं वर कैसे देश कती हूं उस समय पर जाडू लग रही होगी तो मैं लचमी पहां कैसे भेश कती हूं आप बताओ, तो संकर वगवान में कहा, प्रदोस के समय, एक इसा समय होता है, शाम के समय होता है, जिस समय पर केवल शंकर और पारवती की अराधना के समय होता है। हम तो कई लोगों से करते हैं, अगर आपके यहां संपदा नहीं आ रही है, बहुत मेहनत कर रहे हो, धल नहीं मिल रहा, कहीं नोकरी, कहीं सर्विस या कहीं वेपार या वेशाय में कहीं तकलीफ आ रही है, हम सब से करते हैं, शाम का समय पकड़ लो, संकर जी के मंदर में दिय तो पेल पत्री और संकरजी के मंदर में दिया नहीं लगा रहा तो अपने घर के बाहर अपने द्वार पर दिया लगा दो पर संकरजी के नाम का शिरी शिवाय नमस रुप्यम बोलकर संकर भगवान को याद करकर अपनी कामना करकर बाबा का स्मर्ण करकर पंचक्छर मंत्र नमस शिवाय शड़ाक्छर मंत्र ओम नमस शिवाय त्वाटा सक्छर मंत्र ओम नम भगरतेवासु देवाय जो मंत्र तुम को याद के उसका स्मर् जरूर आएगा तो उसका दिल कम जरूर होगा और वो कुछ देखर जरूर जाए नियम तो बनाओ उसकी चोखट बढ़ जाते रहता है नहुता है बरस्कती माराजने कहा कि शाम का समय जो प्रदोश का समय होता है उस समय पर इंद्र देओ तुम संकर जी की अराधना करो शिप अराधना से संकर जी जो मार्ग प्रशस्त करेंगे शिप अराधना से जो संकर जी कहेंगे वो तुम करना है ठीक है अरादनकरी बाबा बोले ना जी मालूम नहीं था इंद्रदेव को रस्त की महराद ने प्रदोश की महत्वता समझाई तो प्रदोश का समय जानकर संकरजी पर साथ बेलपत्र प्रदोश के दिन इंद्र ने समर्पित करदी बिना सोथे कितनी बेलपत्र? साथ प्रदोश का बरत करो, चायना करो मंदिर में चड़ी होई बेलपत्र को उठा लो बेलपत्र का ब्रह्म कमल बना लो ब्रह्म कमल का मतलब होता है डंडी बीच में रहे आसपस प्त्रिया लो साथ प्त्रिय का ब्रह्म कमल बना कर जैसे ये प्त्रिया आए एक जैसी रखी होई है तो इसको ठेला जाया तर्थति पट्ति को आपस में लाकर ब्रम्म कमल बनाएं प्रदोश का परत करें ना करें जरूरी नहीं है कि ब्रक्ष से ही पत्ति लेकर आओगे तो इस संकर्जी को चड़ा उडाओगा शिव जी पे से चड़ी रुए उठाकर दोकर प्रम कमल बनाकर बाबा से विने करकर हे प्योगों आज मैं इस काम के लिए जा रहा हूं बाबा मेरा ये कारे है बोलकर श्री शिवाय नमस्तु प्रम बोलकर शिवलिंग पर समर्पित करकर दिन भर प्रदोश वरत का खल बाबा एक बिलपत्री समर्पित करने पर ब्रदान कर देता है शिवाय नमस्तु प्रम हर हर महादेब कैसे आँ सब लोग आशा करती हूं आप सबी बहुत अच्छे होंगे देखे जो भी मेरे चैनल पर पहली वाही बेहन पहली वार आए हैं वे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें मेरे वीडियो कैसी लगती है कमेंड में हर माधिव लिखना ना भूलें देखे आज को उपाई बहुत ही अच्छा उपाई बताया है प्रदोस काल में अगर आप एक दीप अपने दर्वाजे पर लगाते हैं तो धन का आप क्या भंडार भर जाएगा लच्मी का आगमन होगा कहते हैं प्रदोस काल में सिर्फ पारवती ब्रमड के लिए निकलते हैं तो नंदी के कान में जाकर अगर आप मंदर जाते हैं तो उनके कान में अवशी कह के आएं कि ब्रमड के लिए आप सिर्फ जी और पारवती को लेकर आते हैं प्रदोस काल में साम की डायम तो हमारे य और आपको प्रजलित करते समय यही बोलना है कि हे नंदी बाबा आप सिब जी पारवती को भ्रमण करने के लिए लेके आएं हैं तो हमारे यहां उनको लेकर अवश्या आएं प्रत्वी पर प्रदोस काल में शिवरात्री में एकाथसी पर सिब पारवती प्रत्वी पर भ्रमण के लिए आते हैं तो इसलिए आपको दर्वाजे पर एक घीका दीपक अवश्य ही लगाना चाहिए इससे आपके अधन में बरकत होगी आपके अधन समबदा खोब बढ़ेगी कोई भी कस्ट बीमारी नहीं रहेंगी आपके अधन समबदा की जो भी कमी है वो कमी पूरी होगी जिस वेक्ति के अधनकी बहुत कमी है, कस्ट बहुत ज़ादा है, विपता पड़ी है, समझ नहीं आ रहा है क्या करें तो परदी पिसरा जी ने से प्राण में बता दिया है कि अगर आप किया ये सब परिशानिया हैं तो आप एक उपाई अवशे करनें परदोस काल में एक दीपक अवशे लगाएं, देखिए अगर आप मंदिर नहीं जा सकते या आप शिवाले नहीं जा सकते, बेल पत्र के पेड़ के पास दीप नहीं लगा सकते तो एक अपने दर्वाजे पर अवशे ही लगा दें, देखिए वैसे बहुत ही सुब उपाई बताया गया है कि बेल पत्र का पेड़ अगर आपको कहीं मिल जाए तो उस पर एक दीप प्रदोस काल में आप साम की टाइम जरूर लगा कर आएं इससे आप क्या जो भी धनगी कमी है, वो पूरी हो जाएगी जो कहीं किस्ट है, वो समापत हो जाएगा आपकी जो भी मनो कामना है वो पूर्ण अवशे हुई हो जाएगी पर दीप इसलाजी ने अपनी कथा में ये भी बताया है उनका ही उपाय सुनकर मैं आपको बताने का प्रयास कर रही हूँ जो भी वैक दीप दो स्काल में साम की टाइम मंदर जाकर एक दीप लगाए जो भी अपनी कामना है कामना को जानकर आपको रखकर अगर दीप लगानी है तो वो लंबी बाती का दीप लगाते वक्त उसका मुख अपनी तरफ करकर ही लगाए अगर कोई कामना नहीं है वैसे ही आप सिप जी को रिजा रहे हैं आप किया धन संबदा हमेशा रहे, आप किया सुक्सांती बनी रहे, तो आप उस दीप का मुख सिभजी की तरफ कर दें, अगर आपकी कोई कामना है, तो उस दीप का मुख अपनी तरफ लगाएं, लंबी जब दिया लगाओ, और मंदिर में जब दीप प्रजिलित करो, उस समय पर, जब मंदिर में दीप लगाएं, और मंदिर में जब दिया प्रजिलित करें, अगर गोल बाती है, तो वो तो दिये के बीच में होगी, फूल बाती है, तो वो दिये के बीच में होगी, और मान लो, अगर लंबी बाती को लेकर पहुचे हो, तो अगर दीप लगा रहे हो, कामना रखकर लगा रहे हो, कि मेरी ये कामना है, तो वो दीप का बाती का मुख अपनी ओर रखना, पर कोई कामना नहीं, हम भगवान को केवल इसलिए रिजा रहे हैं कि मेरा भूले नात मेरा भंडार भरे और मेरे घर में सुक सम्रद्धी दे तो दीप की बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि हमने तेरे भरोसे पर छोड़ दिया अब हम किसी से नहीं पूछेंगे कि हमें क्या करना है यह दीप की बाती का मुख है वो आपकी ओर है अर्थात मेरा जो जीवन है मेरा जो संपूर्ण परिवार है मेरा जो कुटुम्ब है मेरा जो कविला है मैं जिस घर में निवास करती हूं मैं जिस गर में रहता हूँ उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर है तो बाती का मुख कहा हो गया भगवान की 와 또 बाती का मुख फिर भगवान कीION कि अपर जाधा तर लोग दिया जो लगाते हैं न वह अपनी और बाती करके ही लगाते मतलब इनकी कामना चलती ही रहती है 24 गनते कुछ-कुछ कामना है इनकी जागरू करेती है इनकी कामना निरंतर रहती है पर उस बाती में जब आप अपना संपूर्ण परिवार संपूर्ण अपने परिवार का दुकान हो धंदा हो वेपार हो वेवसाय हो चाहे आप जितना भी कारे कर रहे हो फेक्टनिया चला रहे हो वो सब अपने भगवान के वरोसे पर दे दिया भगवान की ओर दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि बाती का मुख भगवान की ओर हो तो तुम भगवान के बिल्कुल करीब में बाती का मुख करकर लगा दो भगवान को मालूम पड़े चोट लग जाए ऐसा भी नहीं जब भी वी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना मारज अगर भगवान जिस स्थान पर वेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है भगवान के सामन तो अपन जहां विराजमान है उससे भगवान और अपने बीच में कम से कम दो बीता की दूरी तो होना ही चाहिए जिससे भगवान को भी चोटना लगे भगवान को भी घातना लगे तुलसी महरानी को जो दिया लगाया जाता है वो तुलसा महरानी से दूर लगाना चाहिए तुलसी के क्यारे में दीप लगाने का प्रमाण नहीं है कि तुम तुलसी के क्यारे के अंदर दिया लगा पहले तो ऐसा नियम था कि तुलसी का जो क्यारा बनता था उसमें एक नीच पड़े तुलसी महारानी का पत्ता मुर्जा जाता है तुलसा महारानी भी ऐसी मुर्चित हो जाती है तुलसा महारानी भी चारु तरफ से वो दिये की लो से जल जाती है ऐसा दीप लगाने का कोई फायदा नहीं है कि ऐसे दीप की कोई महत्तवता नहीं है कि किसी को कश्ट देकर किसी को परिशान करकर देवता हूं चोई आपको आप किसी को कश्ट देकर किसी को परिशान करकर अगर भजन कर रहे हो तो उसका कोई सुख नहीं है हमारा उसका कोई आनन्द नहीं है open कि सी को भी कष्त देकर अगर आपने भजन भी किया यग्ये भी करा धान भी करा खुर्ण पुन्तria सतकरम भी किरा भजन भी कर शाम को 4 वजे से लेकर 7 वजे के बीच में शंकर और पारवती के ब्रमन का समय रहता है मेरे देवा दिव महादेवा माथा पारवती के ब्रमन तर समय बगवान संकर पारवती गुमने को निकल निकली। इसलिए हमारा फनातन धर्म करता है शाम के समय पर माताओं को जाड़ों नहीं लगाना चाहिए शाम के समय पर माताओं को चूड़ी बिच्छिया नहीं बदना चाहिए शाम के समय पर माताओं को मांग में सिंदूरा नहीं भरना चाहिए शाम के समय परमाताओं को बाला ही बाना चाहिए शाम के समय परमाताओं को चोगट पक नहीं बेटना चाहिए उसका कारण क्या है क्योंकि पारवती जी ने भगवान बोलेनाची से कहा था मुझे रोज शाम के समय प्रदुष्काल में ब्रह्मन के लिए लह opening मेरे लिए आध्या क्या है संकर भगवन में का सुनो पारवती मंदिर के अंदर नंदी रहता है जाने वाला यात्री जब मंदिर में मेरा दर्शन करने आता है तो नंदी के कानों में कर जाता है कि शिव जी को मेरे यहां लेकर आना में नंदी के अनुसार उनके घर जाता हूं मेरा काम है उनका कल्यान करना और तेरा काम है उनके घर की नारी को अखंड सुभा गिवती का बर बलार करना ये तेरा का तब पारवती माता ने कहा अखंड सुभा गिवती होने का बर में तो दे दूंगी पर उस समय पर माता है चूड़ी बदल रही होगी रहात उसे श्चिया बतला जा रहा होगा तुम्हे वर कैसे सकती हूं उस समय पर जाड़ू लग रही होगी तो में लच्चमी नहीं पहां कैसे बहच कक्ते हूं आप पताओ तो संकर वगवान ने कहा प्रदोश्च क समय एक इसा समय होता है श्याम का समय इसा होता है जिस समय पर केवल शंकर और पारवती की अदाधना का समय होता है हम तो कई लोगों से कहते हैं अगर आपके यहां संबदा नहीं आ रही है बहुत मेहनत कर रहे हो, धल नहीं मिल रहा कहीं नोकरी कहीं सर्विस या कहीं वेपार या वेवसाय में कहीं तकलीफ आ रही है हम सबसे करते हैं शाम का समय पकड़ लो संकर जी के मंदर में दिया लगाना परारा में शुम मंदर में अगर दिया नहीं लगा रहे हो आपने दौार कर दिया लगा दो बर संह संकर जी के नाम का श्री श्यवाइब नमस्ट पृप्यम बोलकर संहिंतर भगवान को याद करकर अपनी कामना करकर अपनिक कामना करको अब होज़ा करकर पतिंध superiority श्क्र — अंब Sieva तरवाजी के पास तरवाजी के पास उस सुनेगा जरूर आएगा तो उसका बेल कम जरूर होगा और वो कुछ देकर जरूर जाए नियम तो बनाओ उसकी चोखट बढ़ जाता है नहुता रहता हुआ veioई ऐ कि बहुíve को सी ने लाद में शाम की समय जो प्रदो शास समय होता है उस्आहल कर इंद्र देंने विगों संकर्जी कि अराधना करो सिपाराधना से मार्ग प्रसेट करेंगे शेपाराधना क कैंगे तुम करना न करए को अराधना करी बाबा बोलेगा अ कि मालुम नहीं था इंद्र देओ को रस्तती महराज ने प्रदोश की महत्वता समझाई तो प्रदोश का समय जानकर संकर जी पर साथ बेलपत्र प्रदोश के दिन इंद्र ने समर्पित तरदी बिना सोखे कितनी बेलपत्र साथ प्रदोश का बरत करो चायना करो मन्दिर में चड़ी होई बेलपत्र को उठा लो बेलपत्र का ब्रह्म कमल बना लो ब्रह्म कमल का मतलब होता है डंडी बीच में रहे आसपस प्त्र प्त्र का ब्रह्म कमल बनाकर जैसे ये ये प्त्र आये एक जैसी रखी होई है तो इसको पहला जाया साथ प्त्र को आपस में ठेलाकर ब्रह्म कमल बनाएं प्रदोष का प्रत करें ना करें जरूरी नहीं है कि ब्रक्षते ही पत्त्र लेकर आओगे तो इस अंकर्जी को चड़ाओगा शिवजी पे जिद्धि चड़ीर उठाकर दोकर ब्रह्म कमल बनाकर पावासिविने करकर हे प्योगों आज मैं इस काम के लिए जा रहा हूं बाबा मेरा यकार है बोलकर श्री शिवाय नमस्तु प्रम बोलकर शिवलिंग पर समर्पित करकर दिन भर के प्रदोषवरत का प्तल बाबा एक बिलपत्र समर्पित करने पर प्रदान कर देता है प्रदोषवरत कर रहे हैं उससे बड़कर कोई प्रसनता नहीं पर नहीं कर रहे तो प्रदोषवरत के दिन या बारों महीने शिवरत प्रिया की है कैसे आज सबी लोग आशा करती हूं आप सबी बहुत अच्छे होंगे देखे जो भी मेरे चनल पर पहली वाही बहन पहली वार आए हैं वह मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लें मेरी वीडियो कैसी लगती है कमेंड में हर माधिव लिखना ना भूलें देखिए आज को उपाय बहुत ही अच्छा उपाय बताया है प्रदोस काल में अगर आप एक दीप अपने दर्वाजे पर लगाते हैं तो धन का आप क्या भंढर भर जाएगा लच्मी का आगमन होग कहते हैं प्रदोस काल में सिभ पारवती ब्रमड के लिए निकलते हैं तो नंदी के कान में जाकर अगर आप मंदिर जाते हैं तो उनके कान में अवश्य कहके आएं कि ब्रमड के लिए आप सिभ जी और पारवती को लेकर आते हैं प्रदोस काल में साम की डायम तो हमारे यां आवश्य लेके आएं तो ऐसे कान में कहके आना है नंदी के कान में और आपको आना है घर साम को आपको एक डीप लगाना है साम को अपने दरवाजी के पास लंबी वाती का लगाना है गी का और आपको प्रजलित करते समय यही बोलना है कि हे नंदी बाबा आप सिपजी प्रत्वी पर प्रदोस काल में शिवरात्री में इकात्सी पर प्रत्वी पर भ्रमण के लिए आते हैं तो इसलिए आपको दर्वाजे पर एक घीका दीपक अवश्य ही लगाना चाहिए इससे आपके धन में बरकत होगी आपके धन सब बदा खोब बढ़ेगी कोई भी कस्ट बीमारी नहीं रहेंगी आपके धन सब बदा की जो भी कमी है वो कमी पूरी होगी जिस वेक्ति के धन की बहुत कमी है कस्ट बहुत जादा है बिपता पड़ी है समझ नहीं आ रहा है क्या करें तो प्रदी पिसरा जी ने से प्राण में बता दिया है कि अगर आपके यह सब हैं तो आप एक उपाय अवश्य करने पर दो सकाल में एक दीपक अवश्य लगाएं देखिए अगर आप मंदिर नहीं जा सकते या आप शिवालने नहीं जा सकते बेल पत्र के पेड़ के पास दीप नहीं लगा सकती तो एक अपने दर्वाजे पर अवश्य ही लगा दें द बूरी हो जायेगी जो भी आक कष्ठ है वह समाप्त हो जाएगा आपकी जो भी मनो कामना है वह पूर्णЬ ओऊ-भिंस्था जाएंगी परतशना जी ने अपनी कामना है कामना को जानकर आपको रखकर अगर दीप लगानी है तो वो लंबी बाती का दीप लगाते वक्त उसका मुख अपनी तरफ करकर ही लगाएं अगर कोई कामना नहीं है वैसे ही आप सिप जी को रिजा रहे हैं आप किया धन संपदा हमेशा रहे आप किया सुक सांती ब अगर आपकी कोई गाम ना है तो उस दीप का मुखह अपनी तरफ मजिर लगाएं यום मसिम्ध Alright इसमें जब दिया लगाओं और मंदीर में जब देप प्रजलित करो कि उस समय पर जब मंदिर में दीप लगाएं और मंदिर में जब दिया प्रजुलित करें अगर गोल बाती है तो वो तो दिये के बीच में होगी फूल बाती है तो वो दिये के बीच में होगी और मान लो अगर लंबी बाती लेकर गए हो लंबी बाती को लेकर पहुचे हो तो अगर दीप लगा रहे हो कामना रखकर लगा रहे हो कि मेरी ये कामना है तो वो दीप का बाती का मुख अपनी ओर रखना पर कोई कामना नहीं हम भगवान को केवल इसलिए रिजा रहे हैं कि म मेरा भोले नात मेरा भंडार भरे और मेरे घर में सुक सम्रद्धी दे तो दीप की बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि हमने तेरे भरोसे पर छोड़ दिया अब हम किसी से नहीं पूछेंगे कि हमें क्या करना है ये दीप की जो बाती का मुख है वो आपकी और है अर्थात मेरा जो जीवन है मेरा जो संपूर्ण परिवार है मेरा जो कुटुम्ब है मेरा जो कवीला है मैं जिस घर में निवास करती हूँ मैं जिस घर में रहता हूँ उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर है तो बाती का मुख कहां हो गया भगवान की ओर हो गया बाती का मुख फिर भगवान की ओर है पर ज्यादा तर लोग दिया जो लगाते हैं ना वो अपनी और बाती करके ही लगाते हैं मतलब इनकी कामना चलती ही रहती है 24 गंते कुछ कुछ कामना है इनकी जागरुक रहती है इनकी कामना है निरनतर रहती है पर उस बाती में जब आप अपना संपूर्ण परिवार संपूर्ण अपने परिवार का दुकान हो धंदा हो वेपार हो वेवसाय हो चाहे आप जितना भी कारे कर रहे हो फेक्तनिया चला रहे हो हो सब अपने भगवान के वरोसे पर दे दिया भगवान की ओर दे दिया तो इसका मतलब उससे भगवान और अपने बीच में कम से कम दो बीता की दूरी तो होना ही चाहिए जिससे भगवान को भी चोटना लगे भगवान को भी घातना लगे